हेलो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि neet के हम लोग PYQ को सॉल्व कर रहे हैं, तो आई होप आपको मजा भी बहुत आ रहा होगा, आपको अप्रोचेस पता लग रही हो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से किस तरीके से हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है ये भी आपको पता लग रहा है। जैसा कि आप आज देख रहे हैं, आज हमारा जो चैप्टर है, आज है हमारा chemical bonding. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है भाई। यदि हम बात करें इनऑर्गेनिक की तो ये बैकबोन ऑफ chemistry माना जाता है। क्या माना जाता है? बैकबोन ऑफ इनऑर्गेनिक chemistry. इस बात को ध्यान रखना। और इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, मिनिमम टू क्वेश्चन तो आपको एवरी ईयर neet में मिलेंगे ही मिलेंगे chemical bonding से, ठीक है। तो अब हम इन्हीं क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। पिछले पांच सालों में जितने क्वेश्चंस आए हैं वो सारे के सारे हम chemical bonding के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ध्यान से समझना और ध्यान से क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो देखो भाई, मैं क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, लेकिन आप वीडियो को पॉज करके पहले खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करना। उसके बाद आप यदि कहीं अटकते हैं तब आपको वीडियो सॉल्यूशन को देखना है। तो इसी के साथ चलो करते हैं अपने PYQ question, वो भी chemical bonding के, जिसका पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। तो देखो भाई, पहला क्वेश्चन जो था ये पूछा गया था, यदि देखा जाए NEET 2020 में पूछा गया था, ठीक है। आप देख लो भाई क्या पूछा गया था क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बोल रहा है which of the following set of molecule which will have zero dipole moment. तो देखो भाई, ये पूछा जीरो डायपोल मोमेंट के बारे में बताओ। तो देखो मैं तो पूरा क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो वैसे तो क्वेश्चन 30 सेकंड भी लगेंगे, देख के ही आप बता दोगे कि कौन सा आंसर होगा इसका, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ सिंपल एक बात मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। डायपोल मोमेंट यदि जीरो होता है, थोड़ा सा मैं हिंट दे रहा हूँ, मान लो यहाँ पे पोलर और नॉन पोलर के बारे में भी बात कर लेता क्वेश्चन में, तो कैसे आप सॉल्व करते। तो डायपोल मोमेंट जीरो होगा मतलब मॉलिक्यूल जो होता है वो आपका नॉन पोलर होता है, ठीक है। और dipole moment is not equal to zero, यानी मॉलिक्यूल जो होता है वो आपका पोलर होता है। इस बात को तो आप जानते ही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो अब हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। सिंपल डायपोल मोमेंट पूछ रहा है किन मॉलिक्यूल का जीरो डायपोल मोमेंट होगा, तो ए बी सी डी ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे ए ऑप्शन दिया गया है आपके सामने, लिखा हुआ अमोनिया, ठीक है भाई, अमोनिया का हम स्ट्रक्चर बनाते हैं। देखो आपको यदि डायपोल मोमेंट के बारे में पता करना है तो स्ट्रक्चर सब कुछ बयां करते हैं। क्या बयां करते हैं? स्ट्रक्चर सब कुछ बयां करते हैं। तो आप स्ट्रक्चर को देखेंगे तो डायरेक्ट आप बता देंगे आंसर, ठीक है। तो देखो भाई, डायपोल मोमेंट की बात की जाए तो अमोनिया का स्ट्रक्चर होता है ये एन एच थ्री, इस तरीके से पिरामिडल शेप, तीन सिग्मा एक लोन पेयर, ठीक है, यही होता था। एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। देखो आपको हाइब्रिडाइजेशन का भी क्वेश्चन बन सकता था यहाँ पे, यदि आपसे हाइब्रिडाइजेशन का भी क्वेश्चन बन सकता था, तो बड़े ध्यान से समझना। तो यदि हम इसके डायपोल मोमेंट की बात करें तो देखो इसका जो डायपोल मोमेंट होगा ये कैंसिल आउट नहीं होगा, क्या नहीं होगा, इसका कुछ रिजल्टेंट इस तरीके से आएगा, ठीक है ना, रिजल्टेंट कुछ इस तरीके से आएगा, तो इसका जो डायपोल मोमेंट होगा is not equal to zero, ठीक है, यही हो गया। अब दूसरा देखते हैं बेरिलियम डाइफ्लोराइड। तो देखो भाई बेरिलियम डाइफ्लोराइड बनाया बी ई एफ टू, तो इसका डायपोल मोमेंट कैसा होगा बोलो, जीरो होगा। इस तरीके से वो आपस में कैंसिल आउट कर रहे हैं, और ये क्योंकि आपको पता है डायरेक्शन कहां से कहां होता है, इलेक्ट्रो पॉजिटिव से इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ, सिंपल, मतलब पॉजिटिव टू निगेटिव आप chemistry में लेते हो डायरेक्शन, लेकिन फिजिक्स में उल्टा लेते हो उसके, ठीक है। तो देखो इस तरीके से, तो इसका डायपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा, मतलब डायपोल मोमेंट जीरो यानी मॉलिक्यूल कैसा हो जाएगा आपका, नॉन पोलर, यदि पूछा जाता तो। वाटर एच टू ओ, इसी तरीके से एच टू ओ, तो देखो स्ट्रक्चर दो लोन पेयर हैं, ठीक है, दो लोन पेयर, तो ये भी कैसा होगा बोलो, यदि इसके बारे में भी हम बात करेंगे तो ये भी मॉलिक्यूल आपका पोलर होगा, इसका भी डायपोल मोमेंट जो होगा वो क्या नहीं होगा, ओवरऑल कैंसिल नहीं होगा, मतलब mu is not equal to zero, ठीक है, तो ये भी हो गया। लेकिन हमसे पूछ क्या रहा है, डायपोल मोमेंट जीरो होना चाहिए। एंड फोर्थ वन है वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन। यदि आप वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो देखो इस तरीके से बनेगा, सिंपल, ये सी एल और ये सी एल, ये क्या करेगा, ये आपस में इस तरीके से कैंसिल आउट कर देगा। क्यों, देख लो भाई, ये भी इसका क्या हो जाएगा, डायपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा, simple, nu equal, mu equal to zero, ठीक है। तो ये आपका सिंपल ए ऑप्शन में तो कोई नहीं होगा, क्योंकि एक कैसे हो गए, दो मॉलिक्यूल पोलर हो गए और दो मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो गए, म्यू इक्वल टू जीरो दो का और दो का mu is not equal to zero. अब दूसरा ऑप्शन देखते हैं, बोरोन ट्राइफ्लोराइड, ठीक है भाई, बोरोन ट्राइफ्लोराइड, फ्लोराइड, देखो भाई बी एफ थ्री, यदि बी एफ थ्री का हम स्ट्रक्चर बनाएंगे तो सिंपल इस तरीके से बनेगा, देखो बी एफ थ्री, यदि हम इसका डायपोल मोमेंट देखें, देखो ओवरऑल आपको पता है जिसकी ज्योमेट्री, जिसकी ज्योमेट्री और शेप सेम होता है उनका डायपोल मोमेंट हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। यानी जीरो होता है, यानी कैसे मॉलिक्यूल होते हैं वो आपके सिंपल नॉन पोलर होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अरेंज होते हैं, ये आपस में क्या कर दें, कैंसिल आउट कर देंगे। अब देखो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, हाइड्रोजन फ्लोराइड। हाइड्रोजन फ्लोराइड बोले तो एच एफ, तो इसका भी भाई डायपोल मोमेंट देखो भाई ये कैसा होगा, इस तरीके से डायरेक्शन होगा, mu is not equal to zero, ठीक है। देखना बी ऑप्शन में भी कोई नहीं है। मैं कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, तो देखो सी ओ टू क्या स्ट्रक्चर बनाओगे इस तरीके से, ये हो गया, ये हो गया, मतलब ये आपस में कैंसिल आउट कर देंगे, म्यू इक्वल टू जीरो। लेकिन हमें कैसा देखना है, ऐसा ऑप्शन देखना है जिसका डायपोल मोमेंट जीरो हो। अब देखो डी ऑप्शन देख लेते, one three dichlorobenzene, one three dichlorobenzene बना दिया भैया, इसका भी डायपोल मोमेंट क्या नहीं होगा, जीरो नहीं होगा, मतलब mu is not equal to zero, simple. अब देखो यानी बी ऑप्शन भी नहीं है आपका, ए भी नहीं है, बी भी नहीं है। अब सी, सी की बात आ रही है, सिंपल देखो नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड, देखो नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड और अमोनिया सेम ही बात है, ठीक है। नाइट्रोजन यदि ट्राइफ्लोराइड का तुम स्ट्रक्चर बनाओगे एन एफ थ्री इस तरीके से, तो देखो इसका भी डायपोल मोमेंट क्या नहीं होगा, बोलो जीरो नहीं होगा, ठीक है ना, तो नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। इसका डायपोल मोमेंट देखते देखो बेरिलियम डाइफ्लोराइड, तो क्या हो जाएगा, बेरिलियम डाइफ्लोराइड का देखोगे तो बी, देखो मैं इसलिए स्ट्रक्चर बना रहा हूं जिससे आपको प्रैक्टिस हो जाए। देखो भाई B C L two type molecule है ये भी, इसका भी डायपोल मोमेंट क्या होगा, जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आप देख भी सकते हो, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब देखो फिर क्या है, वाटर, देखो वाटर का हमने पहले ही कैलकुलेट कर लिया, dipole moment is not equal to zero. फिर लिखा वन थ्री डाइक्लोरोबेंजीन, तो वन थ्री डाइक्लोरोबेंजीन जब हमने बनाया तो सिंपल क्या बना, देखो इसका भी डायपोल मोमेंट जीरो है, मतलब आपका सी ऑप्शन भी नहीं करेगा, मतलब सी ऑप्शन भी क्या आपका गलत है, क्योंकि एक भी डायपोल मोमेंट क्या नहीं चाहिए, नॉट इक्वल टू जीरो नहीं होना चाहिए, सारे के सारे क्या होना चाहिए, इक्वल टू जीरो। अब डी ऑप्शन लिखा हुआ है बोरोन ट्राइफ्लोराइड, ठीक है भाई, इसका क्या होता है, जीरो होता है, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये मैंने पहले ही कैलकुलेट कर लिया है। दूसरा बेरिलियम डाइफ्लोराइड जीरो होता है, देखो अभी हाल हमने देखा जीरो होता है इसका भी। अब देखो सी, सी क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, इसका भी क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है, ये हमने अभी हाल किया देखो। और आपको डी दिया गया है वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन, इसका भी क्या है, जीरो है, मतलब इनकी डायपोल मोमेंट क्या है, जीरो है। जब डायपोल मोमेंट जीरो है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा। सिंपल सा आंसर था। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो स्ट्रक्चर सब कुछ बयां करता है। जैसे मान लो आपकी शादी होने जाए और शादी में अब आपको जब देखने जा आते हैं लड़की वाले तो क्या करते हैं, सिंपल सा आपको देखते हैं ना भाई लड़का सुंदर है कि नहीं है, हैंडसम है कि नहीं है, सिंपल सी बात है। इसी तरीके से स्ट्रक्चर, यदि आपको स्ट्रक्चर याद होगा मॉलिक्यूल का तो आप बहुत क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, हाइब्रिडाइजेशन, डाइपोल मोमेंट, है ना, ऑक्सीडेशन नंबर, आप सब कुछ बता सकते हैं, ठीक है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सब कुछ बना सकते हैं। तो आई होप आपको मेरी बात क्लियर हो रही होगी। इसका सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ ये क्वेश्चन होता है यहीं पे समाप्त। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और अच्छे क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जो कि NEET 2020 में पूछा गया था। क्या पूछ रहा है देखो भाई, NEET 2020 तो दो क्वेश्चन आ गए, मैं पहले ही बोल रहा हूं मिनिमम टू क्वेश्चन आते हैं NEET में आपके हर साल। अब देखा जाए लिखा हुआ है identify a molecule which does not exist. तो देखो भाई आइडेंटिफाई करना है मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट, इसके लिए आपको पढ़ना होती एमओटी। कौन सी थ्योरी? एमओटी। इसको बोलते हैं हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, ठीक है, ये पता होना चाहिए। ये किसको एक्सप्लेन करती थी यदि याद हो, इट एक्सप्लेन डायएटॉमिक मॉलिक्यूल, ठीक है, ये डायएटॉमिक मॉलिक्यूल को एक्सप्लेन करती है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो देखो सिंपल सा यहाँ पे मॉलिक्यूल लिखा हुआ है H E two L I two C two D. देखो हमें डायरेक्ट ऑप्शन दिख रहा है कि जो हीलियम है ये आपकी कैसी है, नोबल गैस है। आप डायरेक्ट कर सकते थे नोबल गैस है, ठीक है। जब नोबल गैस है तो सिंपल सा ये किस में एडजस्ट नहीं करती थी, क्योंकि ये स्टेबल स्टेट में होती हैं, और जब ये स्टेबल स्टेट में होती हैं और ये कैसे नहीं करती हैं, ये डायएटॉमिक फॉर्म में एडजस्ट ही नहीं करती हैं, है ना। और इस बात को प्रूफ कौन करता है, बोलो, इसको फॉर्म डज नॉट एग्जिस्ट, इस बात को प्रूफ करता है एमओटी बहुत अच्छे से, डज नॉट एग्जिस्ट। मतलब कैसे करेगा, देखो भाई यदि हम बात करें हीलियम है, हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है दो, तो दो हीलियम कितने हुए चार। तो देखो भाई एच ई टू है तो हम करते हैं sigma one S sigma star one S two. देखो मैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से भी प्रूव कर दे रहा हूं। अब आपको पता है सिंपल, यदि मैं बात करूं जो आपका सिंपल यहां पे बॉन्ड ऑर्डर होता है, बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है simple, bond order equal to bonding के इलेक्ट्रॉन माइनस एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, N B minus N A, यही होता है, डिवाइड बाई टू होता है, ठीक है। अच्छा बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कौन से होते हैं, जो विदाउट स्टार वाले हैं। तो देखो यहां पे क्या हो जाएगा, one by two, two minus two, मतलब क्या हो गया, सिंपल जीरो हो गया। और आपको पता है जब बॉन्ड ऑर्डर यदि जीरो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, bond order equal to zero, तो मतलब इसका होता है molecule, molecule does not exist. तो भाई देखो ये बात क्लियर हो गई होगी। तो सिंपल जिसका बॉन्ड ऑर्डर जीरो होगा वो मॉलिक्यूल क्या नहीं करेगा, एग्जिस्ट नहीं करेगा। बोलिए भाई ये बात क्लियर सभी को? तो आई होप आपको बड़ा मजा आ गया। और देखो आप डायरेक्ट मॉलिक्यूल को देख के ही बता सकते थे हीलियम है तो लिथियम एल आई टू भी एडजस्ट करता है, इसका बॉन्ड ऑर्डर वन आएगा, सी टू भी एडजस्ट करता है, इसका बॉन्ड ऑर्डर टू आएगा। देखो मुझे प्रैक्टिस है जस्ट, ठीक है ना। ओ टू इसका भी बॉन्ड ऑर्डर क्या आएगा, टू आएगा। एक बात मैं बता देता हूं, NEET में क्वेश्चन आया था, आगे चल के क्वेश्चन आएगा। सी टू में पूछे गए थे नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितनी, सी टू में क्या होते हैं, सिग्मा या पाई, ये पूछा गया था। तो सी टू मॉलिक्यूल में सिंपल पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखना, भी क्वेश्चन आएगा आगे तो मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन इतनी बात ध्यान रखना, ठीक है। चलो हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, धमाकेदार क्वेश्चन अगला। तो देखो भाई ये अगला, अगला क्वेश्चन क्या है, Which of the following diatomic molecule molecular species has only pi bond. देखो अभी हाल हमने बोला था, क्या पूछ रहा है, ओनली पाई बॉन्ड, ठीक है। लिखा हुआ है according to molecular orbital theory, ठीक है, किसके according, according to molecular orbital theory. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। यदि आपसे पूछा जाता जनरली कि सी टू मॉलिक्यूल में बताओ कितने सिग्मा कितने पाई, तो भाई सिंपल से दोनों पाई होते हैं। क्या होते हैं, दोनों पाई। वो बात अलग है, वो अनस्टेबल होता है, एडजस्ट नहीं करता ज्यादा, ठीक है ना, लेकिन इस बात को ध्यान रखना। अब देखो होता क्या है, यदि मान लो हमें इसका क्या करना है, एमओटी के अकॉर्डिंग करना है, तो हमें दिख रहा है बी टू, जैसे बेरिलियम है, देखो मैं बताता हूं बेरिलियम कितना होता है एटॉमिक नंबर, जो बेरिलियम का एटॉमिक नंबर होता है वो सिंपल आपका कितना, एक का चार होता है, दो का आठ हो गया। तो देखो अब हम इसको करते हैं sigma sigma one S two sigma star one S two sigma two P X, sorry sigma two sigma two S two sigma star two S two. तो देखो भाई ये लिख दिया इस तरीके से, आठ होता था। तो देखो यदि हम इसका सिंपल बात करें तो यहाँ पे तो कोई पाई में है ही नहीं, ठीक है ना, पाई में ही सब सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहे हैं, ठीक है। वो बात अलग है, इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालो तो जीरो आएगा, ठीक है ना, molecule does not exist, exist ही नहीं करेगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, देखो दूसरा, यदि मैं O2 बनाता हूँ, O2 की बात कर लें, O2 की बात करेंगे तो देखो क्या होगा, इसमें भी यदि कितना एक ऑक्सीजन का आठ है तो दो का कितना होता है सोलह, तो हम यदि इस तरीके से भरें sigma one S two sigma star one S two sigma two S two sigma star two S two, ठीक है ना, sigma two P Z pi two P Y pi two P Z, ठीक है ना, दो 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 हो गए सिंपल। अब क्या हो जाएगा देखो, ये देखा जाए तो ये सिंपल आ जाएगा equal to pi two P pi star two P by one pi star two P Z two, ये बनो, ये भी हो गया, ठीक है, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन भर दिए, यहां भी नहीं है सिंपल, ठीक है ना। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट डी की बात करें तो देखो जब हम डी की बात करते हैं, सी, अब सॉरी बी ए की बात कर ली, बी की बात कर ली, इस तरीके सी की बात करते हैं, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन में बात करोगे तो सिंपल देखो यहीं तक भरे जाएंगे इलेक्ट्रॉन, बोलो sigma one S two sigma star one S two sigma two S two sigma star two S two sigma two P Z two, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंपल आपका हो जाएगा पाई Pi two P by two और ये हो जाएगा एक्स, है ना, यहाँ भी एक्स कर लेना बेटा, pi two P X two, ये हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, ये हो गया, इसमें भी नहीं है। अब यदि हम इसकी बात करते हैं, किसकी बात करें बोलो भाई, अब हम यदि मान लो सी टू की बात करें तो इसमें क्या होता है, sigma one S two, sigma star one S two, ठीक है, बारह होता है, sigma two S two, sigma star two S two. अब क्या होता है इसमें, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो किसमें जाते हैं, पाई में जाते हैं, pi two P by two और pi two P X two, simple इस तरीके से, ठीक है। तो अब क्या होता है, एंटी किसमें जा रहे हैं, सिंपल पाई में जा रहे हैं। अब पाई में जा रहे हैं तो देखो इनका यदि हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे तो क्या आएगा, सिंपल वन बाई फोर, है ना, क्या हो जाएगा, बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग, जब आप करोगे तो सिंपल टू आएगा। तो इसमें जो दोनों इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो किसमें जाते हैं आपके, सिंपल पाई बॉन्ड बनाते हैं। क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी टू। आप ध्यान रखना इस बात को, सी टू हो जाएगा आंसर। देखो आप यहाँ पे सॉल्यूशन में भी देख सकते हैं, इस तरीके से हमने इलेक्ट्रॉन का क्या कर दिया, फिलिंग कर दिया। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्या बोल रहा है देखो question, consider the following species C N plus, C N minus, N O and C N, which one of the of these will have the highest bond order. देखो एक तो आपके पास हाईएस्ट बॉन्ड ऑर्डर पूछा है। अब देखो इसको क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, ये कब आया था, NEET 2018 में आया था। और देखो मैं पहले ही बता रहा हूं आपको सिंपल, हर साल दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, इस बात को ध्यान रखना। अब मैं जो बात बता रहा हूं आपको ध्यान से समझना। हम एक तो वही हमारे पास मजदूरी वाला तरीका है कि भाई हम सबका बॉन्ड ऑर्डर निकालें, सिग्मा वन है, सिग्मा टू है, सिग्मा थ्री है, सिंपल निकालते हुए चलेंगे सिग्मा स्टार, फिर हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे, bonding minus anti bonding divide by two करेंगे, ये सब करेंगे, ठीक है, स्मार्ट है ना। अब इस तरीके से मैंने सॉल्यूशन दिया हुआ है, आप निकाल सकते हो, ठीक है। बॉन्ड ऑर्डर निकालो, हर एक एटम का आप बॉन्ड ऑर्डर निकालो, बड़ा टाइम लग जाएगा, इतना तो पेपर में टाइम होगा नहीं आपके पास। देखो मैं अप्रोच भी बता रहा हूं आपको, मैं अप्रोच भी बता रहा हूं इसीलिए कि पेपर में किस तरीके से आप फास्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब देखो आपको सिंपल सा एक फंडा पता है, जो नाइट्रोजन होता है, नाइट्रोजन में 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं, और जब 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं नाइट्रोजन में, तो अब एक बात मुझे बताना सिंपल यहाँ पे, जब नाइट्रोजन में 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं और आपका इसका जो बॉन्ड ऑर्डर आता था वो 3 आता था, मतलब सबसे ज्यादा जो बॉन्ड ऑर्डर होता था वो आपका नाइट्रोजन का होता था, ठीक है। अब वो एक्सेप्शनली 3.5 हो जाता है एक का सीओ प्लस का, वो एक्सेप्शनली था, ठीक है ना, तो वो याद रखना पड़ेगा बस सिंपल सी। अब बॉन्ड ऑर्डर 3 हो गया, अब हम यहां भी इलेक्ट्रॉन काउंट कर लेते हैं, जिसमें 14 इलेक्ट्रॉन होंगे वही क्या होगा बोलो, उसी का बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा होगा। तो अब देख लेते हैं यहाँ पे सिंपल, कार्बन नाइट्रोजन कितना होगा, 7 6 13, एक इलेक्ट्रॉन चले गया, मतलब कितने बचे 12 इलेक्ट्रॉन।
सी एन प्लस में, ठीक है ना, 12 इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे कितने सी एन माइनस में, 7 प्लस 6 कितने हो गए 13, 7 और 6 कितने हो गए 13 प्लस एक इलेक्ट्रॉन आ गया, कितने हो गए 14 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अच्छा एनओ कितना हो जाएगा, देखो भाई सिंपल आपको ट्रिक से सॉल्व करना है, तो यहाँ पे आप 7 करेंगे, यहाँ पे 8, सिंपल 15। तो अब देखो ये 15 हो गए। अब आप देख सकते हो यहाँ पे simple C N six plus seven कितना हो जाएगा, 13 हो गया, ये 13 इलेक्ट्रॉन। आपको क्या देखना था, सिंपल 14 इलेक्ट्रॉन, मतलब 14 इलेक्ट्रॉन किसमें है, सी एन माइनस में, मतलब इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा भाई, बॉन्ड नाइट्रोजन टाइप मॉलिक्यूल है, बॉन्ड ऑर्डर 3 आएगा। तो यही चीज सोचना आपको सीखना है कि नाइट्रोजन टाइप मॉलिक्यूल है तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, 3 आएगा, तो मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। देखो आप उस तरीके से भी कर सकते हो, है ना, मैंने सॉल्यूशन दिया हुआ है उस तरीके से आप कर सकते हो। आप बॉन्ड ऑर्डर निकालना, बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग, बहुत टाइम चला जाएगा, ठीक है। आई होप मेरी बात आप समझ पा रहे होंगे अच्छे से। अब देखो एक बात मैं और बता देता हूं यहां पे, इंपॉर्टेंट है। यदि मान लो यहीं पे आपसे मॉलिक्यूल के बारे में पूछ लेता, पैरामैग्नेटिक बताओ, डायामैग्नेटिक बताओ, तो ये आप कैसे बताते हैं, आप बताओ पैरामैग्नेटिक डायामैग्नेटिक मान लो आप क्वेश्चन आ जाए तब कैसे करोगे? तब सिंपल फंडा ये होता है, आप क्या करें, ऑड इलेक्ट्रॉन को काउंट कर लें। देख लो भाई मैं इसलिए बता रहा हूं जिससे आप प्रैक्टिस हो जाए, आपको यही क्वेश्चन पूछ ले। ऑड इलेक्ट्रॉन, जब जब नंबर ऑफ ऑड इलेक्ट्रॉन होंगे, ऑड इलेक्ट्रॉन किसे बोलते हैं, जो दो से डिविजिबल नहीं होते हैं, जब भी आपको ऑड इलेक्ट्रॉन दिखेंगे तब तब आपका जो मॉलिक्यूल होगा वो कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। या आप ऐसे बोल सकते हो ऑड इलेक्ट्रॉन या अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखें, क्या देखें, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। यहां पे हम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी लिखते हैं, इस बात को ध्यान रखना। मैं इसलिए एक्स्ट्रा बता रहा हूं नोट, क्योंकि भाई क्वेश्चन पूछा जाता है यहां से, है ना, तो इस बात को ध्यान रखना। मैं एक डिब्बे में पैक कर देता हूं उसको नोट करके। अब डायामैग्नेटिक क्या होगा, जब इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, इवन इलेक्ट्रॉन होंगे, तब क्या होगा आपका डायामैग्नेटिक। देखो डायामैग्नेटिक होगा, ठीक है, डायामैग्नेटिक होगा प्लस और क्या होगा आपका, सिंपल सिंपल यहां पे 16 इलेक्ट्रॉन को छोड़ दो, एक्सेप्ट 16 इलेक्ट्रॉन, एक्सेप्ट 16 इलेक्ट्रॉन और 10 इलेक्ट्रॉन, इस बात को ध्यान रखना। मतलब आपके यदि 16 इलेक्ट्रॉन और 10 इलेक्ट्रॉन आएंगे तो उस केस में तो वो कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक होगा, ठीक है ना, इस केस में पैरामैग्नेटिक होगा, इस बात को ध्यान रखना। जैसे O2 molecule, O2 कैसा होता है, O2 दिखता है हमें डायमैग्नेटिक, होता नहीं है, वो होता पैरामैग्नेटिक है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। B2 molecule, O2 और B2 कैसे हैं आपके, दोनों के दोनों पैरामैग्नेटिक हैं। आप देखना चाहते हो तो आप जब भरेंगे इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करेंगे तो वहां पे आपको क्लियर हो जाएगा MOT से, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखना, जब जब मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक होगा तब तब मॉलिक्यूल कलर्ड होगा, कैसा होगा, कलर्ड होगा। और ये कैसा होगा, डायमैग्नेटिक केस में कलरलेस होगा, सिंपल सी बात है। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी बहुत अच्छे से। तो देखो ये मैंने इसलिए बता दिया आपको पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक का क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए भाई पेपर में आ सकता है। अभी तक चलो ये पूछ रहा था, अब ये नहीं पूछे, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। और यही मॉलिक्यूल देगा वो, इस बात को भी ध्यान रखना। तो देखो ये सॉल्यूशन आपको उस तरीके से दिया हुआ है जिस तरीके से आपको इस तरीके से करना है, sigma one S sigma star one S. तो सिंपल इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। Bonding minus anti bonding divide by two करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा और हमें इतना टाइम हमारे पास एग्जामिनेशन हॉल में नहीं होता है, ठीक है। तो मैंने एक ट्रिक से सॉल्व कर दिया। अब हम चलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, तो सिंपल ये पूछ, आइसो मतलब सेम, इलेक्ट्रॉन मतलब सेम इलेक्ट्रॉन, मतलब क्या हो, सेम इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है। अच्छा अब आप देखें आइसो स्ट्रक्चर मतलब आइसो मतलब सेम स्ट्रक्चर, सेम स्ट्रक्चर हो। तो देखो यदि आप नोटिस करेंगे यहाँ पे स्ट्रक्चर तो बहुत से सेम होंगे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे यदि हम बात करें आइसो स्ट्रक्चरल की बात करें तो आइसो स्ट्रक्चर में आपको इलेक्ट्रॉन काउंट करना है, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर लो, यदि सेम आ रहे हैं तब तो आइसो स्ट्रक्चर है, और यदि सेम नहीं आ रहे हैं तब तो वो आइसो स्ट्रक्चरल नहीं होंगे। इस बात को ध्यान रखना। ये NEET में पूछा गया था 2017 में और इसका आंसर नहीं था कोई भी, है ना, इसमें यहाँ पे कोई भी आंसर नहीं दिया था, ठीक है। तो क्या नहीं दिया था, ना ही उसने T I two X C F two, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने मान लिया था कि कहीं भी आप यदि टोटल इलेक्ट्रॉन को काउंट करेंगे तो यहाँ पे कोई भी नहीं आएगा आंसर, ठीक है। हाँ वो बात अलग है, अब आप यदि बनाएंगे तो देखो एक्स सी एफ टू भी आपका लीनियर आएगा, I B R two minus linear आएगा। तो देखो मैं इसमें एक बात बता देता हूं सिंपल सी, बहुत से लोगों ने बहुत से बुक्स में कहीं कहीं आंसर दिया हुआ है, I B R two minus X C F two भी दिया हुआ है, मैं इसलिए बता रहा हूं, ठीक है। और NEET ने क्या माना था, सिंपल आपका कोई भी ऑप्शन नहीं माना था, ठीक है। आई बी आर टू दे दिया उन्होंने, क्योंकि उन्होंने ये मान लिया आई बी आर टू के केस में सिंपल इस तरीके से तीन लोन पेयर ठीक है, और इसी तरीके से XeF2 होगा लीनियर, दोनों का जो शेप तो लीनियर ही है, दोनों का यदि शेप की बात की जाए तो लीनियर है, है ना। और इलेक्ट्रॉन्स भी क्या है, इक्वल है, क्योंकि यहाँ पे क्या एक इलेक्ट्रॉन आ गया है, माइनस है, सिंपल सी हम बात करें, ठीक है। तो हम यदि हम बात करें तो इस तरीके से देख लेते हैं भाई, सेंट्रल एटम में सात इलेक्ट्रॉन थे, एक आ गया तो आठ हो गए, जिनॉन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है ना। तो हम बोल सकते हैं बैलेंस सेल में क्या है, इलेक्ट्रॉन सेम है, तो आपके क्या हो जाएंगे, सिंपल आइसो आइसो इलेक्ट्रॉनिक हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहां पे हम जो काउंट करते हैं वो टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं। क्या करते हैं, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं। जब आप इलेक्ट्रॉन को काउंट करेंगे तभी देखिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये क्वेश्चन NEET 2017 में पूछा गया था। देखा जाए यहाँ पे पूछ रहा है यहाँ पे आइसो इलेक्ट्रॉनिक, क्या पूछ रहा है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक। आइसो मतलब सिंपल मैं बात करूं सेम इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉन क्या होना चाहिए, सेम इलेक्ट्रॉन होना चाहिए पूरे मॉलिक्यूल में, ठीक है। अच्छा, आइसो स्ट्रक्चरल मतलब सेम स्ट्रक्चरल मतलब स्ट्रक्चर, सिंपल सी बात है, ठीक है ना, सेम स्ट्रक्चर होना चाहिए। अब हमें यही बताना है। तो देखो मैं आपको सिंपल यहां पे बताऊं, यदि हम देखें अकॉर्डिंग टू NEET, है ना, तो इसमें कोई आंसर नहीं है, कोई भी आंसर नहीं, और मेरे अकॉर्डिंग भी यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं होगा आपका, क्योंकि यहाँ पे सिंपल टोटल इलेक्ट्रॉन सेम नहीं होंगे। क्या नहीं होंगे, टोटल इलेक्ट्रॉन सेम नहीं होंगे। जैसे मान लो आप इसमें 158 करेंगे, 54 इसको ऐड करेंगे, आप 72 आएंगे, भाई इक्वल ही नहीं है। इसी तरीके से आप इसमें इलेक्ट्रॉन काउंट करो, ठीक है ना, आपके कहीं भी इलेक्ट्रॉन सेम नहीं आएंगे। इसके अकॉर्डिंग जब इलेक्ट्रॉन सेम नहीं आएंगे मतलब क्या नहीं होगा, आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं होगा। सिंपल आइसो इलेक्ट्रॉन मतलब टोटल इलेक्ट्रॉन को आपको काउंट करना होगा, ठीक है ना, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कहीं भी सेम नहीं है, तो उस अकॉर्डिंग से आपका ये तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं बैठेगा, ठीक है। अच्छा, आइसो स्ट्रक्चरल हो सकता है, आइसो स्ट्रक्चरल हो सकता है, जैसे मान लो आपको BeCl2 दे दिया, XeF2 दे दिया, लीनियर शेप हो जाएगा, ठीक है ना, सिंपल सा लीनियर शेप है। देखो भाई BCl2 और XeF2 दोनों का शेप क्या हो जाएगा, लीनियर, इसका भी लीनियर और इसका भी लीनियर, तो इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, लेकिन बहुत सारे आप वेबसाइट देखेंगे, ऑनलाइन वेबसाइट देखेंगे, आप कहीं सॉल्यूशन देखेंगे, तो कुछ जगह, एक दो जगह आंसर इसका बी दे दिया है, ठीक है, जो कि गलत है। उन्होंने मान लिया कि बैलेंस इलेक्ट्रॉन से काउंट कर लिया, नहीं भाई बैलेंस इलेक्ट्रॉन को हम नहीं देखेंगे। सिंपल सी बात, यहां पे हम क्या देखेंगे बोलो भाई, ठीक है, टोटल इलेक्ट्रॉन देखेंगे, इस बात को ध्यान रखना। क्या देखेंगे? टोटल इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो आई होप आपको मेरी बात क्लियर हो रही होगी। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे लिखा हुआ है सॉल्यूशन भी आप देख सकते हो, देखो किसी में भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम नहीं है। यदि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम नहीं, देखो आपका आइसोस्ट्रक्चरल तो है, पहला भी, दूसरा भी और चौथा भी है, लेकिन आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसी में भी सेम नहीं है। तो आई होप मेरी बात आपको क्लियर हो रही होगी। तो आइसो इलेक्ट्रॉन मतलब आपको इलेक्ट्रॉन को काउंट करना है टोटल, ठीक है, और आपका सिंपल आइसो स्ट्रक्चरल मतलब आपको सेम स्ट्रक्चर को देखना है। तो इसी के हिसाब से इसका आंसर जो हो गया नन हो जाता है। क्या हो जाता है आंसर? नन। इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं होता है, कोई भी ऑप्शन। तो ये बात क्लियर आपको, ठीक है। तो NEET में इसमें बोनस मिला होगा, I think NEET two, two twenty, two thousand seventeen में आपको बोनस मिला होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, लिखा हुआ है which one of the following pairs of species have the same bond order. जो सेम बॉन्ड ऑर्डर की बात पूछ रहा है, और यहाँ पे ये पूछा गया था NEET 2017 में। कहाँ पे पूछा गया था? NEET 2017 में। तो ध्यान से समझना क्या है, देखो आपको सिंपल देखने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, देखो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यदि सेम होंगे तो बॉन्ड ऑर्डर क्या आएगा? सेम आएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो देखो भाई काउंट कर लेते हैं हम इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीजन कितना होता है? आठ, दो ऑक्सीजन कितने हो गए? सोलह। देखो डायरेक्ट ऑप्शन से हो रहा है ये। यहाँ पे कितने? आठ और आठ और सात पंद्रह, एक चला गया, कितने बचे? चौदह, फोर्टीन बचे, ठीक है। यहाँ पे कितने होंगे देखो भाई, सात छः तेरह और एक चौदह, सिंपल कितने हो गए? फोर्टीन इलेक्ट्रॉन हो गए। यहाँ पे कितने होंगे? एनओ प्लस, ठीक है, आठ सात पंद्रह और एक चला गया तो कितने बचे? फोर्टीन बचे सिंपल, ठीक है। अब देखो तीसरा ऑप्शन एन थ्री और ओ टू, भाई वैसे भी नहीं, सात तिया इक्कीस और ये कितना हो जाएगा? सत्रह, नहीं भाई ऐसे ही नहीं करेगा। ये कितना होगा? आठ और छः चौदह और ये आठ सात पंद्रह, ये हो गया। अब देखो यहाँ पे देख लो सेम इलेक्ट्रॉन किसमें? फोर्टीन, फोर्टीन। यदि आप देखोगे तो ये कैसे मॉलिक्यूल हैं? ये आपके एन टू टाइप मॉलिक्यूल हैं। कैसे हैं? N two type. N two type मतलब सिंपल, इनका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा? इनका बॉन्ड ऑर्डर होगा तीन, सॉरी कितना होगा? तीन, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना। तो कितना आसान हो जाता है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करना आ जाएगा यहाँ से। तो एक बात तो क्लियर हो जाए, हो गया होगा आपको कि 14 इलेक्ट्रॉन जब जब मिलेंगे तब तब बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, बोलो तीन होगा, ठीक है। अच्छा 16 इलेक्ट्रॉन मिलते ओ टू टाइप मॉलिक्यूल, मतलब बॉन्ड ऑर्डर टू होगा। मैं सिंपल आपको बता रहा हूं, इस तरीके से आप देखोगे तो आपको आसानी होगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा फिर? बी आंसर हो जाएगा। तो आई होप आपको मेरी बात क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन, लिखा हुआ है consider the molecule molecule C H four N H three and H two O. ठीक है भाई, हमें तीन मॉलिक्यूल दे दिए, मीथेन, अमोनिया और वाटर। ठीक है, which one which of the given statement is false, ये पूछ रहा है कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। तो देखो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, तीनों के स्ट्रक्चर बना लेते हैं, C H H H H, है ना, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन एच थ्री का एक lone pair, H H H, oxygen में क्या हो जाएगा, सिंपल दो लोन पेयर आ जाएंगे। ठीक है, ये आ गया। अब देखो, अब एक बात समझना, अब पहला ऑप्शन समझते हैं। देखो क्या पूछा है, which of the given statement is false, ये पूछा कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स होगा। तो देखो लिखा हुआ है, लिखा हुआ है the H O H bond angle in H two O is smaller than the N H three N H H H N H bond angle in ammonia. बिल्कुल बात सही है, आपको भी पता है यहाँ पे क्या दो लोन पेयर है, जब रिपल्सन ज्यादा बढ़ेगा तो बॉन्ड एंगल क्या होगा, कम होगा। यहाँ पे एक है सिंपल सा, आप देख सकते हो, तो एक लोन पेयर है, लोन पेयर बॉन्ड पेयर हो रहा है, यहाँ पे लोन पेयर रोल पे रिपल्सन हो रहा है, तो आपको ये बात तो क्लियर हो रही होगी, ठीक है ना। तो एक बात आपको वैसे ही पता है, एक लोन पेयर आने पे दो डिग्री के समथिंग अप्रॉक्स क्या होता है, बॉन्ड एंगल डिक्रीज करता है, दो लोन पेयर आने पे दोगुना हो जाएगा, सिंपल सा। तो देखो ये बात तो बिल्कुल सही है, ये ऑप्शन सही है, ठीक है, ट्रू है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है the C H C H bond angle in C H four is larger than the H N H bond angle in N H three. बिल्कुल सही बात है भाई, यदि हम इसका बात करें प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली बात करें तो 109 डिग्री 28 मिनट बॉन्ड एंगल होता है, इसका कितना सुनने हो 107 डिग्री कुछ होता है, ठीक है, अप्रॉक्स, इसका 104 डिग्री के अप्रॉक्स होता है कुछ, है ना। मैं वैसे तो लिखता हूँ इसका लेस देन 109 डिग्री 28 मिनट, इसका भी लेस देन 109 डिग्री 28 मिनट, 109 डिग्री 28 मिनट से तो कम होगा। अब एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, इसका बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा है सी है ना मीथेन में, तो इसका बॉन्ड एंगल कम है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है, ठीक है। अब सी ऑप्शन पढ़ते हैं, the C H C H bond angle in C H four, the H N H bond angle in ammonia and the H O H bond angle in ammonia, angle of ammonia and the H O H bond angle in H two are greater than 90 degree. बिल्कुल बात सही है भाई, 90 से तो ज़्यादा ही है, देख लो भाई 104, 107, 109 डिग्री 28 मिनट, 90 डिग्री से तो ज़्यादा ही है, तो भाई ये बात भी बिल्कुल सही है। हमें क्या बताना, गलत बात बतानी है, इस बात को ध्यान रखना। डी ऑप्शन लिखा हूं, the H O H bond angle in H two O is larger than the H C H bond angle. मतलब क्या बोल रहा है, सिंपल एच टू ओ का जो बॉन्ड एंगल है वो ज्यादा है किससे, S C H के बॉन्ड एंगल से, मतलब मीथेन के बॉन्ड एंगल से सिंपल आपका एच टू ओ का बॉन्ड एंगल क्या ज़्यादा है भाई, ये तो गलत है, मीथेन का बॉन्ड एंगल ज़्यादा है 109 डिग्री 28 मिनट, इसका 104 डिग्री है, तो सिंपल सी बात है इसका बॉन्ड एंगल क्या है, कम है, ये तो गलत बात लिखी हुई है, लेकिन इसका आंसर ये गलत है। तो यही हमें बताना सिंपल, कौन सा, which of the following statement is false, तो कौन सा स्टेटमेंट हो जाएगा आपका, डी वाला आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी बड़े ही अच्छे से, ठीक है। देखो मैंने अप्रोक्सीमेट लिखा था, इस बात को ध्यान रखना, ये मैंने अप्रोक्सीमेट लिखा था, ठीक है ना, 104 डिग्री, तो इस बात को ध्यान रखना, सिंपल सी बात, ठीक है। और यहाँ पे आपको लिखा हुआ है एग्जैक्ट 104.5 डिग्री, है ना। अच्छा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, लिखा हुआ है predict the correct order among the following. ये पूछा गया था NEET फर्स्ट 2016 में, ध्यान से समझना भाई क्या बोल रहा है। ये बोल रहा था, देखो लिखा हुआ है bond pair bond pair lone pair bond pair lone pair और लोन पेयर। देखो सिंपल सा ये जिससे ऑप्शन आ रहे हैं लग रहा है मुझे ये according to B S E P R है, according to B S E P R valence shell electron pair repulsion theory. यदि आप इसके अकॉर्डिंग देखते हो तो simple lone pair lone pair repulsion ज्यादा होता है लोन पेयर बॉन्ड पेयर से, है ना, और उससे कम होता है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर का। तो बस यही आंसर देख लो आप, सिंपल कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, वही हो जाएगा। देखो लोन पेयर लोन पेयर, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर, फिर आपका बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, तो ऑप्शन इससे हो जाएगा सी ऑप्शन। कैसा हो जाएगा भाई, सी ऑप्शन। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, आप बस अच्छे से ट्राई करेंगे, यदि अच्छे से आपने पढ़ा होगा तो क्लियर हो जाएंगे। और तभी क्वेश्चन को सॉल्व करें जब आप क्या करें, वीडियो को पॉज करें और खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या करें, मेथड लें, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब देखो, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था NEET सेकेंड 2016 में, ठीक है, ये पूछा गया था। अब लिखा हुआ है simple, the hybridization of atomic orbitals of nitrogen in NO2 plus, NO3 minus, NH4 plus respectively. तो देखो भाई हाइब्रिडाइजेशन पूछा है और हम बता रहे हैं आपको स्ट्रक्चर पता होगा तो बिल्कुल आपसे हो जाएगा, और आपको पता है number of sigma bond count कर लोगे तो और आसानी से हो जाएगा। जैसे आपको पता है यदि नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड 4 होंगे तो आपके sp3, 3 होंगे तो sp2, क्योंकि हमें इतने ही से मतलब है, है ना, और 2 होंगे तो sp, simple. तो देखो जैसे मान लो NO2 plus है, अब आपको पता है ऑक्सीजन कितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है, 2 इलेक्ट्रॉन की, और नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, 5, जिसमें से 4 इलेक्ट्रॉन तो ऑक्सीजन के पास चले गए, एक इलेक्ट्रॉन चला गया NO2 plus. यदि आप स्ट्रक्चर देखें तो इस टाइप से कुछ बनेगा, है ना, मैं अप्रोक्सीमेट स्ट्रक्चर बना रहा हूं, ठीक है ना, इस टाइप से बनेगा। तो इसमें कितने सिग्मा, दो सिग्मा, यानी क्या हो जाएगा हाइब्रिडाइजेशन sp। बोलो भाई, एक डबल बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई, यही तो होता है। अच्छा अब देखो NO3 minus simple यदि देखें तो आप एक बात बताना, NO3 minus में एक इलेक्ट्रॉन आ गया, बोलो एक इलेक्ट्रॉन आ गया है ना, और जब एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो एक बात बताओ आप, है ना, या तो मैं डबल बॉन्ड भी लगा सकता हूं, इस तरीके से भी बना देता हूं और ऊपर माइनस लगा देता हूं, एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो पांच थे, कितने हो गए यहाँ पे सिंपल यदि आप देखेंगे तो तीन सिग्मा मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा sp3, मतलब क्या हो जाएगा, सॉरी तीन सिग्मा sp2 क्या हो जाएगा sp2, sp2 मतलब सिंपल आपका sp sp2 हो गया। अब बोल रहा NH4 plus, तो NH4 plus में क्या हुआ देखो, अमोनियम है, ये H, ये H, ये H, मैं पहले ही बोल रहा हूं आपको स्ट्रक्चर सब कुछ बयां करता है, यदि स्ट्रक्चर याद होंगे तो सब आसानी से बता दोगे। तो देखो नाइट्रोजन पे कितने होते हैं, पांच होते हैं, एक चला गया तो चार बचे और चारों हाइड्रोजन ने शेयर कर लिए, मतलब चार सिग्मा, चार सिग्मा यानी क्या हो जाएगा sp3 hybridisation. तो देख लो आंसर क्या हो जाएगा sp, sp2, sp3, तो आंसर देख लो sp, sp2, sp3, answer C हो जाएगा। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन था, बड़ा ही मजेदार क्वेश्चन था। अब देखो, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है which of the following pairs of ions is isoelectronic and isostructural. देखो आइसो मतलब सेम, ठीक है, और आइसो मतलब सेम इलेक्ट्रॉन और आइसो स्ट्रक्चर मतलब सेम स्ट्रक्चर। तो देखते हैं, देखो हम काउंट करते हैं, जैसे मैं कार्बन की बात करूं तो कितने हैं बारह, और यहाँ पे कितने सोलह तिया अड़तालीस, तो पचास, पचास इलेक्ट्रॉन इसमें सिंपल। यहाँ पे कितने सात प्लस अड़तालीस, सॉरी ये कितने होंगे, ये होंगे आपके, ये कितने होंगे छः प्लस अड़तालीस प्लस दो, कितने हो गए दो पचास, फिफ्टी सिक्स हो गए। यहाँ पे कितने हो गए सेवेंटी प्लस और ये फोर्टी नाइन, एक इलेक्ट्रॉन हो गया और आ गया तो कितना हो गया, ये भी फिफ्टी सिक्स हो गए। तो देखो ये तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ठीक है। अब इसके स्ट्रक्चर देखते हैं, तो देखो स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे, सिंपल, ठीक है, इस तरीके से स्ट्रक्चर इसके बन जाएंगे। तीन सिग्मा यानी क्या हो जाएगा, सिंपल आपका sp2 hybridisation मतलब क्या हो जाएगा, ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है। अच्छा NO3 minus ये भी देख लो, इसका भी क्या होगा, सिंपल यही होगा, है ना, ट्राइगोनल प्लेनर।
गोनल प्लेनर, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। देखो यहाँ पे C L O three minus लिखा, सी ओ थ्री लिखा, देखो वैसे भी इक्वल नहीं हो सकते, क्लोरीन सत्रह, इस कार्बन छः, बिल्कुल नहीं होंगे, तो ये तो नहीं होगा आपका, बी वाला भी नहीं होगा। जो टोटल इलेक्ट्रॉन को काउंट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, टोटल इलेक्ट्रॉन। अब देखो सल्फर नाइट्रोजन भाई ये भी नहीं होगा, देख लो भाई, क्योंकि यहाँ पे सोलह है, यहाँ पे सात ही भाई, और ऑक्सीजन तो सेम ही है, तो भाई ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि सोलह सात कहीं से भी आप कंपैरिजन नहीं होगा। अब देखते हैं लास्ट वाला, इसमें क्या लिखा हुआ है, यदि आप इसमें देखेंगे तो ये लिखा हुआ है seventeen plus sixteen into three plus one, कितने हो गए इलेक्ट्रॉन, सत्रह अड़तालीस, अड़तालीस सत्रह एक, आठ सात पंद्रह एक सोलह, कैरी आई वन, चार एक पाँच और एक छः, यहाँ पे कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे सिंपल सिक्सटीन प्लस अड़तालीस प्लस टू, मतलब सिंपल सिक्सटी सिक्स ये भी हो गए। तो देखो ये भी आपके टोटल इलेक्ट्रॉन सिक्सटी सिक्स, ये भी टोटल इलेक्ट्रॉन, तो मतलब क्या हो जाएगा, तो देखो यहाँ पे यदि देखोगे तो ये हो जाएगा आंसर आपका simple C L O three minus है, तो देखो सिंपल आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, मतलब एक लोन पेयर बचेगा, अमोनिया टाइप मॉलिक्यूल बनेगा, क्या बनेगा, अमोनिया, अमोनिया टाइप मॉलिक्यूल, इस तरीके से देखो भाई सिंपल इस तरीके से कुछ बनेगा, है ना, अमोनिया टाइप मॉलिक्यूल, है ना, सात और एक आठ हो गए, और इसमें कितने होंगे, ये भी आपका सेम इसी तरीके से बनेगा अमोनिया टाइप मॉलिक्यूल, आठ हो गए इसमें भी इलेक्ट्रॉन, इस तरीके से ये भी कुछ बनेगा समथिंग, ठीक है, तो ये भी आपके आइसो स्ट्रक्चरल हो जाएंगे। तो देखो ये दोनों, ये भी आपका आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक और आइसो स्ट्रक्चरल। तो आप समझ गए हो इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था जिसमें नन ऑप्शन क्यों था, I hope अब आपको क्लियर हो गया हो अच्छे से, ठीक है। और यहाँ भी क्या है, सिंपल आइसो इलेक्ट्रॉनिक और आइसो स्ट्रक्चरल। तो मतलब जो इसका क्वेश्चन है, जो ये वो ये NEET two thousand, NEET second two thousand sixteen में आया था, वो सबसे डिफिकल्ट पेपर था, है ना। लोगों ने एक ही ऑप्शन लगाए थे, इसमें से दो ऑप्शन ही लगाए थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो ए भी होगा और डी भी होगा, मतलब दो ऑप्शन होंगे भाई। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो रही होगी, ठीक है। तो देखो इसी तरीके से देखो इसने भी किया है, हमने भी यही किया है, तो I hope आपको ये बात क्लियर हो रही होगी। अब देखो, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन पूछा गया था NEET सेकेंड 2016 में। तो देखो बच्चा जो कंफ्यूज होता है वो यही होता है। ये पूछा था the correct geometry and hybridization of X C F four, ठीक है ना, आर। तो करेक्ट ज्योमेट्री पूछ रहा था। ज्योमेट्री बोले तो क्या ज्योमेट्री होगी, देखो शेप अलग होता है, ज्योमेट्री अलग होता है, मतलब जिस तर्ज पे बना है। यदि मैं बात करूं तो ज्योमेट्री की यदि बात करूं तो एक बात आओ, फ्लोरीन चार थे, ठीक है, चार फ्लोरीन ने सिग्मा बॉन्ड बना लिए, मतलब चार इलेक्ट्रॉन तो जिनान से चले गए, दो लोन पेयर बचे हुए हैं, मतलब चार सिग्मा दो लोन पेयर, मतलब S P three D two होना चाहिए था शेप इसका क्या, ऑक्टाहेड्रल, लेकिन लोन पेयर आने की वजह से ऑक्टाहेड्रल तो शेप नहीं रहेगा। ठीक है, यदि मैं इसकी बात करूं तो ये बना आपका एक्स सी एफ फोर का इस तरीके से, और ये क्या है, देखो दो लोन पेयर है। इसका यदि हम ज्योमेट्री की बात करेंगे तो ये क्या आएगी ज्योमेट्री, ज्योमेट्री इसकी आएगी लोन, क्या आएगी, ऑक्टाहेड्रल। ध्यान समझना भाई इस बात को, ज्योमेट्री जो होगी इसी तर्ज पे बनाए क्योंकि रिपल्सन कम हो सके, तो देखो ज्योमेट्री होगी ऑक्टाहेड्रल। और यदि मैं शेप की बात करूं, शेप, तो ये हो गया आपका सिंपल स्क्वायर प्लेनर। हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो S P three D two, ठीक है, तो देख लो भाई इसका आंसर क्या हो। लोग क्या लगा square planar S P three D two लगा के आ गए, भाई गलत आंसर, सिंपल सी बात है। वो ज्योमेट्री और शेप सेम ही समझते हैं, नहीं भाई सेम नहीं होता, ज्योमेट्री अलग होती है, शेप अलग होती है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो ऑक्टाहेड्रल होगा। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी अच्छे से। देखो आंसर भी दिया हुआ है ए। तो इसी के साथ ये आपके सारे के सारे मैंने chemical bonding के PYQ के क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं। यदि आपको कहीं भी दिक्कत आ रही है, कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वीडियो को बार-बार देखिए उस क्वेश्चन पे जाके और उसको सॉल्व कीजिए, और ईमानदारी के साथ वीडियो को पॉज करके ही देखना भाई, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो सके। तो आई होप आपको मेरी बातें क्लियर हो गई होंगी और PYQ करने में मजा भी आपको आ रहा होगा। इसी के साथ ये चैप्टर होता है यहीं पे समाप्त। मिलते हैं हम आपसे इसी प्रकार के नेक्स्ट PYQ में। अभी के लिए thank you so much, tata, bye bye.